हेलो इस्टुडेंट, कैसे हैं जैसा कि फिछले मैट के क्लास में मैंने काउंटिंग्स नमबर पढ़ाया और मैं आज सभी को वॉट कॉंप्स आफ्टर पढ़ाने जा रहे हूं आफ्टर का मतलब क्या होता है? आफ्टर का मतलब होता है बाद की संख्या जिसमें कौन से हम जानेंगे कि कौन से नंबर के बाद कौन सा नंबर आता है जैसे 9 के बाद 10, 7 के बाद 8, 5 के बाद 6, 10 के बाद 11, 12 के बाद 13, 21 के बाद 22, 25 के बाद 26, 32 के बाद 33, 16 के बाद 17, 14 के बाद 15 अभी हमने पढ़ा what comes after अब हम पढ़ेंगे what comes between अब हम जानेंगे कि between का मतलब क्या होता है between का मतलब होता है बीच में वानने वाली संख्या जैसे कि number 9 और 11 की बीच की संख्या होती है 10 आगे पढ़ेंगे one fifteen fifteen और one seven seventy की बीच की संख्या one six sixteen twenty और twenty two की बीच की संख्या क्या होती है twenty one twenty five और twenty seven की बीच की संख्या twenty six thirty और thirty two की बीच की संख्या thirty one दो बच्चों, आज का क्लास यही खत्म होता है, फिर मिलेंगे एक नए चेप्टर के साथ, आप लोग अच्छे से घर पर रहिए और अपनी पढ़ाई कीजिए